नमस्कार, Cnews Bharat में आप सभी का स्वागत है। खबर संभल से है, जहां आज फिर मस्जिद का सर्वे होना है। हालांकि सर्वे से पहले ही मस्जिद के बाहर बवाल देखने को मिला। यहां पुलिस की टीम पर भी पथराव किया गया है। आज फिर एक बार शाही जामा मस्जिद का सर्वे हुआ। सर्वे करने टीम सुबह छह बजे पहुंची। मौके पर डीएम, एसपी के अलावा एसडीएम, सीओ और पीएसी आईआरएफ को तैनात कर दिया गया है। हालांकि इस दौरान मस्जिद के बाहर बवाल भी देखने को मिला और अचानक से पुलिस की टीम पर पथराव किया गया। वहीं हालात पर काबू पाने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े और कुछ लोगों पर लाठीचार्ज भी करना पड़ा। बता दें कि आज सुबह से ही इलाके में भारी संख्या में पुलिस को तैनात किया गया है। वहीं शाही जामा मस्जिद से सर्वे की टीम निकल चुकी है। पुलिस प्रशासन ने सुरक्षित रास्ते से सर्वे टीम को बाहर निकाला है। दरअसल आज एक बार फिर संभल की जामा मस्जिद में सर्वे का काम पूरा किया गया। इसी बीच यूपी के सम्भल में जामा मस्जिद में सर्वे के दौरान हुए बवाल में दो लोगों की मौत हो गई है। जिले के एसपी ने इसकी पुष्टि कर दी है। उन्होंने कहा कि इस घटना में दो लोगों की जान चली गई है। शनिवार की सुबह जब कोर्ट के आदेश पर टीम सर्वे करने पहुंची तो स्थानीय लोगों ने पथराव शुरू कर दिया। इसके बाद पुलिस को आंसू गैस के गोले दागने पड़े थे। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने आगजनी भी शुरू कर दी। घटना के दौरान एसपी समेत कई पुलिसकर्मी भी जख्मी हो गए। एसपी कृष्ण कुमार बिश्नोई और डीएम डॉक्टर राजेंद्र पैंसिया ने मोर्चा संभाला। वहीं आक्रोशित भीड़ ने भगाने के लिए आंसू गैस के गोले छोड़े गए। डीएम और एसपी आक्रोशित भीड़ को समझाने के लिए पहुंचे तो आक्रोशित भीड़ ने नारेबाजी की। संभल से सी न्यूज संवाददाता जीत पाल की रिपोर्ट। बता दें कि वरिष्ठ अधिवक्ता विष्णु जैन ने अपने पिता व वरिष्ठ अधिवक्ता हरिशंकर जैन सहित आठ लोगों की ओर से 19 नवंबर को सिविल जज में वाद दायर किया था। उनका दावा है कि संभल की शाही जामा मस्जिद हरिहर मंदिर है। कोर्ट ने वरिष्ठ अधिवक्ता रमेश राघव को सर्वे के लिए एडवोकेट कमिश्नर नियुक्त किया है। कोर्ट ने सर्वे का वीडियोग्राफी व फोटोग्राफी का भी आदेश दिया। ये 29 नवंबर तक कोर्ट में प्रस्तुत करने के लिए कहा गया है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए Cnews Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।